Hey guys, welcome to a new video तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ की अपने WhatsApp account को permanently delete कैसे करती हैं तो चलिए शुरू करते हैं तो सबसे पहले आपको अपने WhatsApp को open कर लेना है और WhatsApp को open करने के बाद आपको यहाँ पर उपर 3.0 पर tap करना है यहाँ पर आने के बाद आपको यहाँ पर सबसे नीचे अपना phone number डालना है जिस भी phone number से आपका WhatsApp account login हुआ है तो जैसे मैं यहाँ पर डाल देता हूँ और phone number को डालने के बाद आपको यहाँ पर delete my account पर tap करना है और delete my account पर tap करने के बाद आपको यहाँ पर एक रीजन सेलेट करना है क्यों आप अपना यहाँ वाट्सेप अकाउंट डिलीट कर रहे हैं तो जैसे मैं यहाँ पर सेलेक्ट रीजन चूज कर लेता हूँ और यहाँ से मैं Others पर टैप कर देता हूँ अब यहाँ से पुझा आता है कि How can we improve तो जैसे मैं यहाँ पर लिख देता हूँ नोवे और यहाँ से आपको डिलीट माई अकाउंट पर टैप करना है और यहाँ से डिलीट माई अकाउंट पर फिर से आपको टैप करना है तो यहां से देखिये मेरा यह WhatsApp account अप permanently delete हो चुगा है तो इस तरह से आप अपना WhatsApp account permanently delete कर सकते हैं So, well guys, if this video is helpful for you, then like and share this video and subscribe this channel to get these type of videos first and press the bell icon to get the notification of my videos first So, bye bye and take care